हेलो एवरीवन, मैं अरविंद Genuine Classes में आपका स्वागत करता हूं। कॉलेज एग्जाम को लेकर काफ़ी सारे आपके कमेंट आ रहे हैं, सर राजस्थान विश्वविद्यालय की जो एग्जाम्स हैं वो कब तक होंगी, इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, Syllabus क्या रहेगा, इसको लेकर बहुत ज़्यादा आपके कमेंट सामने आ रहे हैं। सर टाइम टेबल कब तक जारी होगा, तैयारी कैसे करें, तो जितने भी आपके डाउट हैं, जितने भी आपके क्वेश्चन हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो पैसेंस बनाकर वीडियो को एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन आपका ये है और सबसे ज्यादा विद्यार्थी यहाँ पर कमेंट कर रहे हैं, सर Syllabus क्या रहेगा, पैटर्न क्या रहेगा, कुछ कटौती होगी नहीं होगी, कुछ राहत मिलेगी नहीं मिलेगी इस सेशन के अंदर। तो यहाँ पर मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि अभी प्रेजेंट में क्या अपडेट्स आ रही हैं। तो आप सभी को पता है कि अभी जो है फर्स्ट ईयर के फॉर्म भरे जा रहे हैं और उसकी भी डेट को एक्सटेंड कर दिया है, चार फरवरी तक आप फॉर्म भर सकते हैं। तो किसी भी विद्यार्थी ने अभी तक फर्स्ट ईयर के फॉर्म नहीं भरे हैं तो भर दीजिए चार फरवरी तक। वहीं साथ में मैं आपको बताना चाहूंगा अभी तक यूजी पार्ट सेकंड और थर्ड के जो यहाँ पर आपके फॉर्म है वो स्टार्ट नहीं हुए हैं, यानी अभी तक फरवरी स्टार्ट होने वाला है और अभी तक आपके जो सेकंड और थर्ड ईयर के जो फॉर्म्स हैं वो स्टार्ट नहीं हुए हैं, तो काफ़ी समय लगने वाला है। पहले फॉर्म भरे जाएंगे, उसके बाद में आगे की प्रक्रिया होगी। साथ ही मैं आपको एक और अपडेट देना चाहूंगा जो, अ, कल ही सामने आई है। वो अपडेट ये है कि जिन्होंने अब तक फर्स्ट ईयर के जो विद्यार्थी हैं जिनको प्रमोट किया गया था, जिन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्स जमा नहीं करवाए हैं, उनका रिजल्ट अभी तक बनकर तैयार नहीं हुआ है और उसकी डेट को भी एक्सटेंड कर दिया है। तो दो फरवरी तक आप अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करा दें, जिससे कि आपका रिजल्ट आ जाए और उसके बाद में आपके जो फॉर्म्स हैं, जो आपके यूजी सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर के जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाए। तो अगर फॉर्म आपके स्टार्ट हो जाते हैं तो लगभग एक महीना आपको समय दिया जाएगा, क्योंकि इतना तो लगने वाला है। एक महीना तो आपको मिलेगा फॉर्म, अ, भरने के लिए, एग्जाम के जो फॉर्म है वो भरने के लिए आपको समय दिया जाएगा। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है आपका, सबसे ज़्यादा जो विद्यार्थी यहाँ पर कॉमेंट कर रहे हैं, सर Syllabus कम होगा नहीं होगा, Syllabus कब तक जारी होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, काफ़ी कोर्सेज के Syllabus आ गए हैं, मेन कोर्सेज के नहीं आए, लेकिन जो बाकी कोर्सेज हैं उनके Syllabus आ चुके हैं। उसके आधार पर मैं आपको बताना चाहूँगा और लास्ट सेशन के आधार पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि Syllabus तो आपका हंड्रेड परसेंट ही रहेगा। ये बात मैंने पहले कई वीडियो में बोल चुका हूं कि आप Syllabus को लेकर कमेंट नहीं करें और इसके अलावा आप डाउट दिमाग में लाए नहीं कि भाई Syllabus कम होगा या नहीं होगा। Syllabus तो वही आपको प्रत्येक सब्जेक्ट के अंदर, प्रत्येक पेपर के अंदर आपको जो है कंप्लीट यूनिट पढ़नी है। अगर आपके सब्जेक्ट में पांच यूनिट है तो आपको पांच यूनिट ही पढ़नी है। Syllabus हंड्रेड परसेंट ही रहेगा, लास्ट टाइम भी हंड्रेड परसेंट ही था। तो Syllabus को लेकर तो आप बिल्कुल नेगेटिविटी मत लाओ, Syllabus तो आपको कंप्लीट ही पढ़ना है, पढ़ते रहिए आप लोग, ठीक है। पहली बात Syllabus की क्लियर हो चुकी है। दूसरी बात है आपकी पैटर्न की। तो भैया पैटर्न की बात करें तो अगर हम लास्ट सेशन की बात करें, पैटर्न को लेकर कब अपडेट सामने आई थी, एक नोटिस जारी हुआ था मार्च की स्टार्टिंग में। मार्च के स्टार्टिंग में एक नोटिस जारी हुआ था, उसमें आपको बताया गया था कि भाई इतना परसेंट आपका जो है पैटर्न, मतलब इतना परसेंट आपका जो है यहाँ पर पैटर्न चेंज हुआ है, इतना परसेंट आपको पेपर अटेम्प्ट करना है। ये नोटिस आया था मार्च की स्टार्टिंग में। तो अभी तक सिचुएशन अगर हम देखें तो पहले आपके फॉर्म भरे जाएंगे, उसके बाद में एग्जाम के रिगार्डिंग कोई नोटिस जारी होगा। तो मार्च स्टार्टिंग में अगर नोटिस आता है तभी आपको पता लग पाएगा कि भाई आपके पैटर्न में कुछ बदलाव हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं? वैसे मुझे लगता है कि पैटर्न में बदलाव होगा, कुछ राहत दी जाएगी आपको, चाहे बीस परसेंट हो चाहे तीस परसेंट हो, कुछ राहत आपको दी जाएगी, लेकिन अभी तक उसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट नहीं है और उसको आने में अभी समय भी लगेगा, लगभग हो सकता है एक महीना लग जाए, क्योंकि एग्जाम से लगभग एक महीने पहले ही वो अपडेट आपके पास में आएगी। तब तक आपको क्या करना है, तब तक आपको कंप्लीट Syllabus ही पढ़ना है और जो कंप्लीट पैटर्न है उसी के आधार पर आपको पढ़ना है। फिर भी अगर आप चाहते हो कि भाई मैं ज़्यादा नहीं पढ़ सकता, कंप्लीट यूनिट नहीं पढ़ सकता, तो जितनी आप यूनिट पढ़ सकते हो उस अपडेट से पहले, उस नोटिस से पहले आप जितनी यूनिट अपनी तरफ से कवर कर सकते हो आप लोग कर लीजिए, तैयारी कर लीजिए, जबकि आपका जो नोटिस जारी हो तो आपको कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़े। काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे जो यार मैं तो नोटिस आऊँगा तभी तैयारी करेगा, तो भाई ऐसे नहीं करना है आपको। नोटिस से पहले आपको तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा समय आपके पास नहीं बचेगा जब नोटिस जारी होगा। लगभग एक महीने का ही आपको समय मिलेगा और तुरंत आपकी एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगी। तो आपको तैयारी अभी से करनी है, कोशिश करो जितना ज़्यादा यूनिट आप कवर कर सकते हो सभी सब्जेक्ट के अंदर, चाहे वो मैथमेटिक्स हो, केमिस्ट्री हो, फिजिक्स हो, सभी के अंदर अपनी यूनिट्स को कंप्लीट करते रहो और जब नोटिस जारी होगा तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर देना। तो यदि आप एसएससी एग्जाम, बैंक, रेलवे जैसे जनरल कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप Unacademy से आप जुड़ना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप कैसे जुड़ पाएंगे और रेगुलर फ्री स्पेशल क्लास और प्लस क्लास ले पाएंगे। तो सबसे पहले आपको भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप Unacademy को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद रजिस्टर करें, साइन इन करें अपने मोबाइल नंबर से। उसके बाद में कैटेगरी सेलेक्ट करें। सबसे पहले आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी एसएससी नॉन टेक्निकल। सेलेक्ट करने के बाद में जो है आप फ्री स्पेशल क्लास में जाए और मेरा नाम सर्च करें Arvind Kundara, आप मुझे वहां पर फॉलो कर लें। अगर आपको किसी और एजुकेटर से पढ़ना है तो उसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं और उनकी क्लास भी ले सकते हैं। फॉलो करने के बाद मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, रेगुलर मेरी क्लासेज हो रही हैं, प्लस में भी क्लासेज हो रही है, फ्री में भी क्लासेज हो रही है। मेरी फ्री स्पेशल क्लास मॉर्निंग में सुबह आठ बजे होती है, उसके बाद में ग्यारह बजे होती है और उसके बाद में शाम को आठ बजे और साढ़े नौ बजे क्लास होती है, जिसमें मैं आपको जो है जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़ा रहा हूं। तो अगर आपको जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़नी है, आपको प्रैक्टिस करना है और वहां पर आना है तो आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं। तो आज शाम को साढ़े नौ बजे मेरी फ्री स्पेशल लाइव क्लास होने वाली है, आप सभी लोग जुड़ सकते हैं। अगर आपको जनरल साइंस पढ़ना है, शानदार टॉपिक्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, तो क्लास में सभी विद्यार्थी जुड़ जाइए। क्लास का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर क्लिक करना, क्लास ओपन हो जाएगी। और अपकमिंग सभी क्लासेस पाने के लिए आप मुझे फॉलो कर लीजिए, मेरी प्रोफाइल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। आप सभी लोग जुड़िए, फ्री क्लास है, कोई विद्यार्थी आ सकता है और पढ़ सकता है। अगर आप जनरल कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हैं, वहां पर बहुत सारे फीचर्स हैं, आपको पोल दिए जाएगा, आपकी रैंक आएगी, तो सभी लोग जुड़ जाइए। तो यूजी पार्ट सेकंड और थर्ड के जो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म है, मुझे लगता है कि दस फरवरी के आसपास वो फॉर्म आपके स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि अभी कुछ कोर्सेज के रिजल्ट आना बाकी है और डेट भी एक्सटेंड कर दी है पार्ट फर्स्ट ईयर की, इसलिए दस फरवरी के आसपास आपके जो फॉर्म है बाकी के कोर्सेज के वो सभी स्टार्ट हो जाएंगे। वहीं हम एग्जाम की बात करें, जिसको लेकर आप बहुत ज्यादा कॉमेंट कर रहे हैं, सर एग्जाम कब तक होगी, तो आप सभी को पता है सबसे पहले यूजी पार्ट फर्स्ट की जो है एग्जाम स्टार्ट होगी, क्योंकि उनके फॉर्म भी पहले भरवाए गए हैं। तो पहले जो है फर्स्ट ईयर की एग्जाम स्टार्ट होगी, उसके बाद में सेकंड ईयर और फाइनल ईयर कोर्सेज की जो है एग्जाम वो स्टार्ट होगी। तो यहाँ पर लगभग अप्रैल महीने के अंदर आपकी एग्जाम स्टार्ट हो जाएगी। अगर सब कुछ ठीक रहा, नॉर्मल जैसे अभी चल रहा है वैसे ही चलता रहा, तो अप्रैल में आपकी एग्जाम स्टार्ट हो जाएगी। तो आप अपनी प्रिपरेशन को जारी रखें।
बिल्कुल भी ऐसे ढील ना दें, क्योंकि समय बहुत कम है आपके पास में। स्पेशली जो बीएससी वाले स्टूडेंट हैं वो अपनी तैयारी करते रहे। तैयारी को लेकर कोई भी कमेंट है, आपका कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।